एक ही विप्ति के पीछे पड़े साप के किस्से फिल्मों और कहानियों मेरी सुनी होगी लेकिन योपी के फते पुर्जिले में एक मामला सच साबित हो गया है यहां के रहने वाले यूवप को एक ही साप कई बार डस चुका है यूवप जहा जहा जाता है साप उसके पीछे पहुँच जाता है और फिर उसे डस लेता है 40 दिन के अंदर साप अब तक यूवप को 7 बार डस चुका है साप इससे पहले यूवप को 6 बार काट चुका है 7 बार साप ने फिर से यूवप को डस लिया है तो यूवप के घर वाले उसे अस्पतार लेकर पहुँचे जहां उसे युवक और उसका परिवार पूरी तरे से डरा सहमा है। विकास दुवे को फिर से डस लिया। विकास दुवे को एक बार फिर अस्पताल में भर्दी कराया गया है। साप के हमले से विकास दुवे और उसका परिवार पूरा दहशत में आ चुका है। दहशत के चलते ना तो विकास दुवे सोब आ रहा है और ना ही उसके परिवार वाले। विकास दुवे के घरवालों ने बताया कि विकास को एक सपना आया था, सपने में विकास ने उसी साप को देखा जिसने उसे डसा है। सपने में साप ने बताया कि वह अभी दो बार और डसेगा। आठवी बार काटने पर विकास दुवे को कुछ नहीं होगा लेकिन जब वो नौवी बार डसेगा तो विकास दुवे की मौत हो जाएगी। ऐसा मैं नहीं कहा रहा हूँ, ऐसा मीडिया रिपोर्ट्स कहा रही है। चालिस दिन में यूव को साथ बार काटने का मामला अब तूल पगरता जा रहा है। 24 साल के विकास दुवे के पीछे पड़े साप कर रहसे सुल जाने के लिए अब फतेपुर प्रशाशन आगया है और बकाइदा एक कमेटी बनाई गई है। कमेटी हर उस पहलों की जाच करेगी जिसमें विकास को साप के बार बार काटने और डॉक्टर ने इलाज करने जैसे पॉइंट शामिल है। इसके बाद ये रिपोर्ट डीम तो सौपी जाएगी। इस मामले में आगे क्या होगा ये भी हम आपको जरूर बताएंगे।